दोस्तों, क्या आपके भी पास यही प्रॉब्लम है कि आपके फ़ोन में किसी का भी कॉल आता है और वो जो आपका कॉल है वो आपको दिखाई नहीं देता है आपके फ़ोन में, यानी कि किसी का भी कॉल आता है और वो आपको शो नहीं होता है? या दोस्तों हो सकता है कि आप किसी भी एप्लीकेशन को यूज करते हैं और उस वक्त किसी का भी कॉल आता है वो आपको शो नहीं होता है। जैसे आपको एग्जांपल के तरीके दिखाते हैं, हमारे साथ भी ये कल प्रॉब्लम था। हम यहाँ से एक अपना यहाँ पर नंबर लगाने वाले हैं, फिर आपको दिखाएंगे किस तरीके से हमारे फ़ोन में अब यहाँ पर आ रहा है। तो मैंने यहाँ पर कॉल लगा दिया है। लगाने के बाद अभी हमारे पास कॉल आ जाएगा और देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास कॉल आ चुका है और यहाँ पर आपको फुल स्क्रीन पर देखने को मिल रहा होगा। बट हमारे पास ये कल प्रॉब्लम था कि हमारे किसी भी कॉल को आने पर हमारा शो नहीं हो रहा था। तो ऐसे प्रॉब्लम को आप भी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं अगर आपके भी फ़ोन में कॉल आने पर आपको स्क्रीन शो नहीं होता है, या हो सकता है कि आप किसी भी एप्लीकेशन को यूज कर रहे होंगे और उस वक्त किसी का भी कॉल आ जाता है तब आपका शो नहीं होता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने डायलर पर क्लिक करेंगे जहां से आप कॉल लगाते हैं, अपने थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, सेटिंग पर क्लिक कर देंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको देखने को मिलेगा call display when using apps, यानी कि जब आप किसी भी एप्लीकेशन को यूज कर रहे होंगे तब आपका कॉल आपको किस तरीके से देखने को मिलना चाहिए, उसका स्क्रीन किस तरीके से देखने को मिलना चाहिए। तो आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हो सकता है कि आपका मिनी पॉपअप सेट होगा, स्मॉल पॉपअप सेट होगा। यहाँ पर आपको फुल डिस्प्ले आपको सेट कर लेना है, यानी कि फुल स्क्रीन यहाँ पर आपको सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। जब यहाँ से आप बैक आ जाएंगे अब आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अब जैसे कि मान लेते हैं कि अभी भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, आपके फ़ोन में किसी का कॉल आता है अभी भी आपका शो नहीं हो रहा है, तो आपको यहाँ से बैक आना है। अब जहाँ से आप कॉल लगाते हैं उस पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है, आई बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे आई बटन पर क्लिक करना है। आई बटन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से आपका ऐप इन्फो आ जाएगा फ़ोन डायलर का। यहाँ पर आपको नीचे आ जाना होगा, यहाँ पर मिलेगा स्टोरेज, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मिलेगा क्लियर चेस, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मिल जाएगा क्लियर डेटा, आप इस पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। अब यहाँ से क्या होगा कि जो आपका फ़ोन डायलर एप्लीकेशन है ये आपका पूरी तरीके से रिफ्रेश हो जाएगा। यहाँ से आपका कोई भी कॉलिंग डिलीट नहीं होगा, ना ही आपका कॉन्टैक्ट नंबर डिलीट होगा, बस आपका कॉलिंग एप्लीकेशन रिफ्रेश हो जाएगा और अच्छे से आपका काम करना स्टार्ट कर देगा। अब आप एक बार चेक करिए कि आपके फ़ोन में जो आपका कॉल आता है वो आपको देखने को मिल रहा है या नहीं। अगर बाई चांस आपके फ़ोन में अभी भी आपको देखने को नहीं मिलता है तब यहाँ पर आपको ये तीसरा सेटिंग अप्लाई करना है और इस सेटिंग को अप्लाई करने के बाद हंड्रेड वन परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसके लिए आपको जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक कर देना है, सर्च कर लेना है रीसेट। तो आपके सामने एक सेटिंग आ जाएगा जहां पर देखने को मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग, यानी कि फ़ोन की सारी की सारी सेटिंग को आपको यहां से रीसेट कर देना है। हो सकता है कि आपने गलती से कोई सेटिंग चालू कर दिया हो या कोई सेटिंग आपका बंद हो गया हो और आपको देखने को नहीं मिल रही वो सेटिंग, और यहाँ से आपकी सारी सेटिंग रीसेट हो जाएंगी। जिस तरीके से आप नया फ़ोन लेते हैं उस तरीके से आपकी सारी सेटिंग रीसेट हो जाएंगी और यहाँ से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होता है, जैसे फोटो, वीडियो या डॉक्यूमेंट्स, कोई भी आपको कुछ भी डिलीट नहीं होगा, सिर्फ आपकी फ़ोन की रीसेट होंगी सेटिंग। आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इस पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर आपको मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग, आप इस पर टच करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपने फ़ोन का पैटर्न डालेंगे और आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद बैक आ जाएंगे, आपके फ़ोन की सारी की सारी जो रीसेट यानी कि सेटिंग है वो यहाँ से रीसेट हो जाएंगे। बस आपको एक बार अपने फ़ोन को यहाँ से स्विच ऑफ कर लेना है, यानी कि आपको पावर ऑन कर देना है और उसके बाद आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा और आपके फ़ोन में आपका जो कॉल होगा वो आपको देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएगा आपके फुल स्क्रीन पर। तो मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।